बांदर जन्पत मुख्याले सित्र नजारबाग में कोठेदार रामसरूप चौरसिया ने जन्वरी महा में कार्ड धारकों को रिफाइंड तेल नहीं दिया ना देनी की वजह से आचा साहिंता बताई गई बांद में रिफाइंड आया ही नहीं बताई गया इतना ही नहीं कोठेदार इतना दबंग है कि आए दिन कार्ड धारकों को धमकाते हुए कहता है कि पांच-पांच लोग लगे हैं सरकार फ्री में सिवा करा रही है तुम्हीं लोगों निकाला जाएगा अपने कुछ खास लोगों को जन्वरी महा का रिफाइंड टेल देखा शेश लोगों का खा गया जन्ता की मिल रही सूछनाओ पर मौके पर जाकर देखा तो करिए बाधा सेखडा लोगों ने मौके पर जन्वरी माहा का रिफाइंड ना मिलने की बात कही जब कोटेदार से उसका पक्षि जानेने के लिए बात करना चाहिए तो वो पहले बड़ी बत्तमीजी से बात करने लगा जब जलापूर्ती अधिकारी बांदा को फोन कर पूरा मामला बताया तो कोटेदार ने खुद कुछ लोगों को रिफाइंड तेल ना देने की बास विकारते हुए कहा कि पैकेट चुहे खा गए हैं और बहाना बनाए गया अब देखने वाली बात है कि एक तरफ के इंडवार राजे सरकार कुरोना माहमारी के चलते गरीबों को निशल कर राशन देकर उसकी मदद कर रहे हैं लेकिन कोटेदार गरीबों के राशन में डांका डालने का काम करते हैं देखना होगा कि जलापरशासन इस कोटेदार के खिलाफ क्या कारवाही करता है इसलिए नहीं नहीं परफिश कॉल लाइक करना काते जब्बभ तो में इसे खोल कर दे देंगे जिस आहम उनको खाली करा के दे रहे नहीं सी में दे रहे हैं उनको बाद में लिए अभी दे देंगे क्या नाम है आपका ठेकेदार राम स्वारूर क्या नाम है आपका यहां कितने दें उसे रासंकार लगा यह जो है आपका यहां पर अंगुटा लगवाने पाद आपको रिफाइल्ड मिला था इसके बाद में आपने बाद की तो यह क्या रहा है रहते हैं अपको रिफाइंड दिया था नहीं दिया तो अब उसके बाद दोबारा लेने आए तो दिया बंद रखटो काई दिया काम कतम होगे इसके बाद दोबारा थे लिए पाइली बाद दिया रहा है इसके बाद दोबारा थे लिए काई फुट भी नहीं दिया तो पहने लगए नहीं हुदा से है झाल कर दो पहरन कर दो कर दोबार काई नहीं है। connections